So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आईओसी और रैक लिमिटेड के बारे में और साथ ही हम बात करेंगे एक ऐसे शेयर की जो बिल्कुल यहाँ पर बोनस देने वाला है। तो बिल्कुल कल आपको रेडी रहना है। तो गाइस वीडियो की शुरुआत करेंगे Indian Oil Corporation लिमिटेड के साथ। काफ़ी बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है तो उसे भी हम डिस्कस करने की यहाँ पर कोशिश करने वाले हैं। यहाँ पर गाइस अगर देखें तो आज स्टॉक ने अच्छी रिटर्न्स के साथ क्लोजिंग दी है और कल ही हमने कुछ इंपॉर्टेंट लेवल डिस्कस किए थे, उन लेवल्स के हिसाब से अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिल रहे हैं। स्टॉक अगर देखें 79.20 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर हमें आज क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया है। वही अगर बात करें रिटर्न्स अच्छे मिले हैं गाइस 1.10 रुपीज़ के अराउंड स्टॉक में एक अच्छी ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली है 1.41% के हिसाब से। आगे भी शेयर में एक अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिल सकती है, स्टॉक अच्छे रिटर्न्स हमें आगे आने वाले टाइम में दे सकता है। सो गाइज यहाँ पर Indian Oil Corporation last five days की अगर बात कर ले तो कंटिन्यू अच्छे रिटर्न्स हमें मिल रहे हैं। यहाँ पर कभी-कभी गिरावट नज़र आई बट स्टॉक ने गिरावट के बाद सडनली रिकवरी यहाँ पर बताई है। तीन रुपये पैंसठ पैसे तक की बढ़त है four point eighty three percent के हिसाब से। और लास्ट सिक्स मंथ की अगर बात कर लें स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव, बिल्कुल यहाँ पर रोलर कोस्टर शेयर बना हुआ था। पहले काफ़ी सिमिलर ये चला, काफ़ी साइडवेज रहा और फिर उसके बाद एक फॉल आया, फिर सडनली एक उछाल आया, फिर फॉल आया, फिर एक उछाल आया। तो बिल्कुल यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम शेयर में शुरू से ही हमें देखने को मिल रहे थे। यहाँ पर अगर देखिएगा सिक्स पॉइंट सिक्सटी रुपीज़ के अराउंड शेयर यहाँ पर हमें बिल्कुल एक रिटर्न देता हुआ नजर आया है nine point zero nine percent के हिसाब से। सो, यहाँ पर अगर देखें Indian oil import to remain on a यहाँ पर स्लिपरी ट्रैक this year. तो गाइज यहाँ पर जिस तरीके से यहाँ पर इंडियन ऑयल जो इम्पोर्ट किया जा रहा है, यहाँ पर जिस तरीके से बिल्कुल जो सप्लाईज हैं वो सही तरीके से चल रही है, बट आने वाले टाइम में यहाँ पर 2023 में ये जो चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं ट्रैक से हट सकती हैं। यहाँ पर 2023 इसके लिए थोड़ा मुश्किल रहने वाला है, ऐसे आंकड़े यहाँ पर सामने आ रहे हैं। यहाँ पर कहीं ना कहीं जो आने वाले आने वाला जो टाइम है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर देखें अब पॉलिटिक्स यहाँ पर बिल्कुल अब यहाँ पर अगर देखा जाएगा चुनाव हो सकते हैं, जिसकी वजह से जो सप्लाईज़ हैं वो यहाँ पर या तो बढ़ जाएगी या तो गिर जाएगी। और इसकी जो प्राइस है, जो ऑयल के प्राइस है गाइस, वो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट हो गए, जिस वजह से स्टॉक में अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को हमें मिल सकते हैं। तो ऐसी भी चीज़ें यहाँ पर आ रही हैं। और बिल्कुल यहाँ पर जो लेवल्स हैं, कल जो लेवल्स हमने डिस्कस किए थे, एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न था। कल मैंने क्लियरली कहा था कि ऊपर की ओर ब्रेकआउट मिलता है, शानदार रिटर्न मिलेंगे और बिल्कुल वो रिटर्न्स हमें मिले भी। मॉर्निंग में ही स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स देने स्टार्ट हो गए थे, फिर उसके बाद थोड़ा ही गिरना स्टार्ट हुआ, बट बाद में फिर से इसने सडन एक अच्छी रिकवरी की मार्केट के साथ। और गाइस वही अगर देखें तो कल ही मैंने इनके बारे में आपके साथ डिस्कशन किया था। यहाँ पर अगर देखें स्टॉक इस पर्टिकुलर लेवल से Seventy nine point fifty rupees के अराउंड के लेवल यहाँ पर एक शेडो भी गिरी थी, बट यहाँ पर जो रिजेक्शन है, कंफर्म रिजेक्शन है सेवेंटी नाइन के लेवल से आया, स्टॉक गिरा और गिरते गिरते यहाँ पर सेवेंटी सेवन रुपीज़ के अराउंड एक सपोर्ट लिया, एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न इसने देखे तो यहाँ पर क्रिएट कर दिया। उसी के साथ स्टॉक में एक ब्रेकआउट यहाँ पर मिल गया, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया और यहाँ पर बन गया एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न। एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और यहाँ से स्टॉक में एक अच्छी रिकवरी भी देखने को मिली। स्टॉक यहाँ से अच्छा खासा ऊपर की ओर जाने लगा और ये जो लेवल है एक इंपॉर्टेंट लेवल था, इसे ये ब्रेक करता हुआ नजर आया है। तो गाइस कल के दिन अगर देखें तो यहाँ से फिर से एक अच्छी बढ़त हमें लग रहा है कि हो सकती है, क्योंकि मार्केट की गिरावट के बावजूद भी शेयर अच्छे बढ़ रहे हैं, तो हम आगे भी इसमें पॉजिटिव रहने वाले हैं। स्टॉक में आगे भी एक अच्छी रिकवरी देखने को मिल सकती है और ये जो लेवल है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है गाइस, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है क्योंकि इन लेवल से भी एक फॉल देखने को मिला है, इन लेवल से भी एक फॉल देखने को मिला है, यहाँ से एक अच्छी बढ़त देखने को मिली है और ये लेवल है एक हाई वॉल्यूम के साथ अगर ब्रेक होता है तो यहाँ से जो बढ़त आएगी वो बिल्कुल यहाँ पर शानदार आने वाली है। स्टॉक यहाँ से बेहतरीन रिटर्न दे सकता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। एज ए लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से भी अगर देखें तो इस पर्टिकुलर लेवल से शेयर में हमें एक फॉल देखने को मिला है, यहाँ से एक फॉल हमें देखने को मिला है, स्टॉक में यहाँ पर एक सपोर्ट है, फिर नाइन्टी रुपीज़ के लेवल से यहाँ पर एक फॉल आया, फिर यहाँ से सपोर्ट है, फिर सपोर्ट है, तो इसके अंदर अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को हमें मिले हैं। और गाइस वही अगर देखें तो यहाँ पर जो एटी फाइव रुपीज़ का लेवल है वो इसी तरीके से अचीव होगा। एम के ग्लोबल जैसे फर्म ने और यहाँ पर मोतीलाल ओसवाल जैसे फर्म ने भी बड़े टारगेट्स दिए हैं। नाइन्टी एट रुपीज़ का टारगेट दिया है मोतीलाल ओसवाल ने, एटी फाइव रुपीज़ का टारगेट दिया है यहाँ पर एम के ग्लोबल ने। और वही अगर बात करें ये जो लेवल्स हैं, यहाँ से स्टॉक नीचे आया था, यहाँ से स्टॉक नीचे आया था गाइस, और वही अगर देखें यहाँ पर हमें मिला शानदार ब्रेकआउट। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक साइडवेज जाना स्टार्ट हो गया, साइडवेज स्टॉक चला, एक ब्रेकआउट यहाँ पर फिर से हमें मिल सकता है एटी फाइव के लेवल से। और यहाँ से जो टारगेट होगा, यहाँ से जो लॉन्ग टर्म का टारगेट होगा वो यहाँ पर वन फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड आ सकता है। वन फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर बिल्कुल ए लेवल इजी तरीके से अचीव होता हुआ हमें नज़र आ सकता है गाइस। वही अब बढ़ते हैं, अब बात करेंगे रैक लिमिटेड के बारे में। सो रैक लिमिटेड अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बिल्कुल बेहतरीन शेयर्स में से एक है पावर सेक्टर के। और वही अगर देखें स्टॉक में आज हमें अच्छी बढ़त देखने को मिली है और one twenty three point ninety five rupees के अराउंड यहाँ पर शेयर ने आज क्लोजिंग दी है। रिटर्न्स की बात करें वन पॉइंट सेवेंटी फाइव रुपीज़ के अराउंड अगर देखें यहाँ पर बढ़त है वन पॉइंट फोर्टी थ्री परसेंट के हिसाब से, तो एक अच्छी ग्रोथ के साथ शेयर बढ़ रहा है।
और लास्ट फाइव डेज़ की भी अगर बात कर ले तो लास्ट फाइव डेज़ में नौ रुपये साठ पैसे तक की एक अच्छी ग्रोथ शेयर ने बताई है और eight point forty rupees percent के हिसाब से यहाँ पर बढ़त है। पहले कंसोलिडेट ही इसने किया, फिर स्टॉक में एक अच्छा जंप हमें देखने को मिला है। और लास्ट वन मंथ में भी अगर आप देखोगे तेरह रुपये तक शेयर बढ़ा है। फिर लास्ट सिक्स मंथ में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो twenty six point seventy one rupees तक यहाँ पर शेयर बढ़ा है twenty seven point forty seven percent के हिसाब से। और लेवल्स की बात करें तो बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न यहाँ पर क्रिएट हुआ था और कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट सब यहाँ पर रिटेस्ट भी इसने किया, एक सस्टेन लेवल भी हम इसे कह सकते हैं। और बिल्कुल यहाँ पर डबल कंफर्मेशन थे, ब्रेकआउट यहाँ पर मिला और बिल्कुल यहाँ पर ब्रेकआउट मिला, स्टॉक सस्टेन करके एक रैली यहाँ पर बता रहा है। तो शुरू से ही हम यहाँ पर पॉजिटिव है, शुरू से ही यहाँ पर हम पॉजिटिव थे और आगे भी हम पॉजिटिव रहने वाले हैं, क्योंकि ये जो सस्टेन लेवल है बिल्कुल यहाँ पर आप देखोगे यहाँ से एक फॉल आया था गाइस और यहीं पे cup and handle type pattern भी क्रिएट हुआ था। तो यहाँ से हमारे पास कंफर्मेशंस थे और वही से स्टॉक ऊपर की ओर जा रहा है। और जो टारगेट था, कल भी मैंने यही बात डिस्कस की थी आपके साथ, यही बात शेयर मैंने की थी कि ये जो लेवल है इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न है, सस्टेन करके शेयर ऊपर जा रहा है और इस लेवल को अगर ये ब्रेक कर देता है तो यहाँ से स्टॉक नहीं रोकने वाला। यहाँ से जो रिटर्न है कंटिन्यू हो सकते हैं। यहाँ से जो ये रिटर्न है यहाँ पर बिल्कुल गाइस ये ऊपर की ओर जा सकते हैं, वन फिफ्टी वन सिक्सटी के अराउंड जा सकते हैं, क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम पर भी देखोगे तो एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न है, ब्रेकआउट हमें मिला है। यहाँ पर भी अगर आप देखोगे नीचे सपोर्ट है, ऊपर भी एक रेंज में स्टॉक काफ़ी टाइम से फंसा हुआ है, तो इस रेंज को ये ब्रेक करने की कोशिश करेगा। और जब भी यहाँ से स्टॉक बढ़ना स्टार्ट हुआ है तो आप देख सकते हो कंटिन्यू कुछ ही महीनों में इन्होंने टारगेट अचीव किया है। तो बिल्कुल गैस रेडी रहना है। और गैस कल एक इंपॉर्टेंट डे है रामा स्टील ट्यूब्स लिमिटेड के लिए। यहाँ पर 173 के अराउंड का यहाँ पर शेयर है। कल बिल्कुल यहाँ पर आ, ये आधा हो जाएगा, क्योंकि कल है छः जनवरी 2023, इसकी एक बोनस डेट यहाँ पर मिल रहा है आपको फोर एच टू वन का बोनस। एक शेयर के ऊपर आपको बिल्कुल चार बोनस शेयर मिलेंगे, टोटल आपके पास पाँच शेयर हो जाएंगे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.